हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप व्हाट्सएप की टोन, यानी कि कोई मैसेज आता है या कोई कॉल आता है, आप उस ringtone को बदलना चाहते हैं। मैं आपको दोनों ही करके बताने वाला हूं, जैसे कि मैसेज पे और कॉल आने पे एक टोन बजती है तो उसे हम कैसे चेंज करें, आइए जानते हैं। इसके लिए आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को चालू करना पड़ेगा। तो अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को चालू कर लीजिए और यहाँ पे अपना व्हाट्सएप अपडेट कर लीजिए अगर आपका व्हाट्सएप अभी तक अपडेट नहीं है तो। व्हाट्सएप अपडेट करने के बाद यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो इसे ओपन कर लीजिए और आपको मिलेंगे यहाँ पे तीन डॉट। तो तीन डॉट पे टच करिए और तीन डॉट पे टच करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा एक ऑप्शन सेटिंग्स। तो सेटिंग्स पे टच करिए और सेटिंग्स पे टच करने के बाद आपके पास ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशंस, आप देख सकते हैं। आपको इस पे टच करना है और यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, सबसे पहले कन्वर्सेशन टोन। अगर आप चाहते हैं कि जब भी आप किसी से बात कर रहे हैं, यानी कि लाइव बात कर रहे हैं, तो उसकी टोन की आवाज़ आए या ना आए, तो आप इसे बंद चालू कर सकते हैं। यहाँ पर है नोटिफिकेशन टोन, आप इसे चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। यहाँ पे वाइब्रेट कर सकते हैं आप इसको। पॉपअप नोटिफिकेशन आप इसे बंद चालू कर सकते हैं। नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ग्रुप नोटिफिकेशन, आप इसमें सेटिंग्स कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन कॉल रिंगटोन। तो रिंगटोन पे आइए, यहाँ पे आप ringtone change कर सकते हैं, म्यूज़िक पे जा सकते हैं, फाइल मैनेजर में जा सकते हैं और अपनी जो ringtone है चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे व्हाट्सएप की एक डिफ़ॉल्ट ringtone होती है पहले से ही और वही अच्छी लगती है। तो अगर आप चाहें तो इसे चेंज कर सकते हैं, कोई गाना लगा सकते हैं या कोई अलग सी टोन लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैसेज के लिए अलग है, मैसेज के लिए ये वाली है और अगर कोई कॉल आता है तो उसके लिए ये वाली है। शायद आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।